नमस्कार, मैं डॉक्टर दिनेश नाखपल, चीफ मेंटर करियर कंपस। इन दिनों बहुत सारे बच्चे मुझे विभिन माध्यमों से संपर्थ कर रहे हैं और यह पूछ रहे हैं कि सर्वरे प्लस्टू के एक्जाम खतम होने बारे हैं क्या अगले 50-40-50 दिनों में आयम एंदौर के वे आयमों तक के पांच वर्षी M.B.A. प्रोग्राम के एंट्रेस तैयारी की पॉसिबिलिटी है या नहीं है क्या मैं दायरे कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा बहुत सारी बच्चे जो दिली नस्टी में BMS का कोर्स करना चाते हैं खास दोसे शेहिद सुखदेव में पढ़ना चाते हैं वो भी ये सवाल पूछ रहे हैं कुछ बच्चे सिंवाइसे क्रैस्ट तैसे बड़े-बड़े कॉलेजिस से B.B.A. करना चाते हैं वो भी ये सवाल पूछ रहे हैं तो मुझे लगा कि मैं क्यों ना आप सब के इस वीडियो के माध्यम सही नहीं इन सवालों का जब आते हैं सबसे पहले एक महत्पून पार पांच वर्षी M.B.A. आयम इंदौर और आयम रूप तक से प्लस्टो के बाद एक बहत्रीन शांदर करियर्स बसे हैं ना के वल महाँ पढ़ाई ही बहुत कुछ तर्की होती है बलकि महाँ पे उसके बाद नौकरियां भी बहुत अच्छी लगती है और सबसे मज़े की बात यह है कि अगर आप ग्रादूशन के बाद आयम इंदौर और आयम रूप तक में जाना चाहते हैं तो कैट के एक्जामें 2,8,000 लोगों से आपका मुखागात है अलगि महाँ सत्रा आयम्स और भी हैं लेकिन फिर भी आयम इंदौर और आयम रूप दोनों बहड़े प्रतिष्टित कॉलेज हैं और आप हरान होगे कि आयम इंदौर के पेपर में करीब 15,000 बच्चे बैठते हैं और आयम रूप तक में उससे कम बैठते हों इसी तरह की सिती, शहीद सुब्धेव और दिलिविश्टि के 14 कॉलेजिस के BMS किये मुश्कित से 40-50,000 लोग ऐसा ही इससे 10-19,000 बच्चे बैठते हैं सिमर्सिज और क्राइस्ट के एक्जामें जबकि अगर आप देखें, इन कॉर्सिस की जो कॉलेजिस के मेंने नाम लिए हैं पांच वर्षे कोर्स की भी बहुत शांदा प्रिस्मेंट है ही है DBA के और BMS की भी बहुत शांदा प्रिस्मेंट है क्या इसकी परिवेश परिक्षा की तैयारी संबर है क्या नहीं है इसका उत्तर बिल्कुल सिंपल है हाँ और ना हाँ क्यों अगर आप मेहनत करने को तैया है if you are ready to work hard you will put in your best आप तोना reasoning logic लगाए अपना और दिमाग लगाए यह समझें कि एक साधरन वीकॉम से कुछ नहीं होने वाला वीकॉम भी यह से ही एक professional college और पढ़ना एक अलग चीज़ होती है और आयन प्रूतक और इंदौर तो हमारे विश्विक्याद colleges पे से एक है तो हां क्यों देखे उसके लिए सबसे पहले बार को एक्साम का पैटरन समझाता हूं फिर आप समझाता हूं कि हां क्यों है और ना उन बंचों के लिए है जिनको लगता है कि हमने प्लस्टू में बहुत भाधाई कर ली और अब हम सिरफ थोड़ा बद हल्की फुल्की तया और यह यह क्याटीन पीर ऑपहा जो क्लास्टू के अे चांगे बी और प्लस्टू का पशायद कर से चलेन इसलिए और भी आपको आपको समझ चुन सब्सक्राइब आए लिए उर्ण कि देखते हैं आये मंदावर का पेपर आता कैसा है, इसमें दो सेक्षिन रहते हैं, पहला सेक्षिन साथ कॵेश्टन से रहता है, जो कि कॉंटेटिव इसकूल्ड मातेमेटिक्स, डेटा इंटरप्टेक्शन, रीजनिंग, इनको मिलाकर यह साथ कुश्चन का सेक्शन बनता है, चारिस कुश्चन इसमें इंग्लिश के समन देता है, जो रीडिंग कॉंप्रियांचन, क्रियाबर वगयाद लगी, सारे के सारे ये मल्टीबर जोय सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, और वनफोर्ट नाइगेटिव बाकिंग है, एक क्वेश्चन के लिए चार नंबर दिया जाते हैं, यानि कि चार सो मार्क्स का पितवरुता है, अब पिछले साल की कट अफ क्या लगी, पिछले साल जिन बच्चों के लगवगद 240 से 50 के बीच में नंबर थे, उनको इंटर्व्य के लिए कॉल आगी थी, 250 बच्चों के बीच में बच्चे फाइनली आयम इंदौर में सेलेक्ट वी होगे थे, आयम रोपता का रग्जायर स्ट्च्च्चर था, इसमें एक सो बीस मिनट का पीपर था, चालेस मिनट मिल रहे थे आपको मैठ्स का पेपर करने के लिए, जब मैं मैठ्स कोलता हूं, तो प्लीज रिमंबर ये 6 तू 10 का मैठ्स में मोटे दोर से 6 तू 10 का मैठ्स ही आता है, और इंग्लिश्रा स्क्ष्चन है, रीनिग इण्परेंष्टिं, गराऊवर स्क्ष्चन को ये कि रिजंग रहीं नजी में मांता है कि आयम हो तक उसको अलग रहए है, चालेस चालेस मिलते है आपको तीनों सर्फ्टिर्स को क्लियर करते के लिए, MCQ है, Negative Marking इसमें भी है, जितने भी Objective Question Papers होते हैं, उन सब में Negative Marking आमतार पर रहता है DUJ, जो BMS के लिए Bachelor of Management Studies होगी मग प्रतिश्टिव कोर्थ है उसके Interacist में चार सेक्षिन होता है Quantitative Textbook के 25 क्षेशन Peasney के 25 क्षेशन General English के 25 क्षेशन और Business and GK Awareness के भी Awareness के भी 25 क्षेशन होता है सब क्षेशन, टोटल कुल 100 क्षेशन हो गए, और 4 नंबर का एक क्षेशन है अब आता है Symboloices and Price के लिए Symboloices and Price का Exam Structure भी लटबग BMS के तरह है, जिसमें की Reasoning, English, Maths और General Awareness का Section आता है अब इसकी तैयारी कैसे हो 50 दिन में कैसे संबब है देखिए, अगर आपका Maths basic ठीक है, आप माथ खराब नहीं है आपका 9th, 10th का Maths अच्छा 11, 12th के एक तो टापिक से कियो है तो तैयारी पॉसिबल है Maths में आपक है, नंबर सिस्टम Arithmetic का Major Parts होता है तो अगर आप सही माहिन में जैसे हम लोग क्या करते हैं आठ-ाठ घंटे प्रदीन की क्लास लेते हैं तो हमारे की कोशिश रह दिया है कि आप मिड अपरेल तक syllabus को खताम कर लेते हैं जबकि 15 मही के लगवर पेपर होना होता है तक तक तो काफी टाइम बच्चे को मिल आता है तो अगर आपका basic maths तीक है आपको एक अच्छा faculty मिलता है अच्छा teacher मिलता है जो आपको अच्छा से पढ़ाता है को practice कराता है मुझे नहीं लगता कि किसी भी बच्चे को इस maths के section में दिकत होना जी English का section क्या है Reading Comprehension, Grammar, Vocabulary Reading Comprehension के इस तरकी The Swing and Warby में जो CBSE के आपके पैसे जाते थे उस लेवल की Reading Comprehension है Grammar आप सबने पढ़ी है हाँ, एक section है जिस पर काम करना पढ़ता है वो है vocabulary और अगर आप अगले डेड़ महिने में रोज 5-7 शम्त भी नए सीख लें तो भी काफी होता है हम लोगों के पास ऐसी list होती है जिसमें हमें पता रहता है किस तरह के words एक्जाम में पूछी जाते है अगर आप उस list को अच्छे से पढ़ लें तो कोई समस्या इस section में आते हैं अब रही पास reasoning रीजनिंग एक basic सा इलाका है रीजनिंग में कुछ ही topics है बार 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 पर मात कीजिएगा coding, decoding है, sitting, arrangement, puzzles है अगर आप उसके question को ध्यान से पढ़कर उसकी language को पकड़ नहीं तो और उसके बाद में practice करें तो कोई सभाल ही पैदा नहीं होता यानि की मुखे बात ही है कि आप relax now, तुरंथ आप अपनी classes start करें classes start करें जैसे आपकी पहले चार गंटे की class होती है फिर हम लोग मुझे आठ गंटे class करते है आठ गंटे class करने के बाद यह नहीं है कि आप घर जाकर relax हो जाएं कि मेरा आठ गंटे कदम हो जाता है तो सबसे महत कूल चीज है जिस पर हम बहुत फोकस करते है that is a mock test यानि की IPM का paper आएगा कैसा IM Rota का paper आएगा कैसा BMS का paper आएगा कैसा Symbiosis BBA, Christ BBA का paper आएगा कैसा यह mock test हम कराते है बहुत इंपॉर्टन है क्या आप उन mock test को इमानदारी से दे और उसका analysis करे जिन-जिन इलाखों में आपको problem आ रही है उन पर work करे किसी भी interest test का एक simple सा सूल है S square equal to W square यानि की strengthen your strengths and weaken your weaknesses जो बच्चा इस बात को समझे है हमारे पास ऐसे सैटल हो दारन है पिशले साल हमारे करीब 6 बच्चे आयमन दौर में बढ़ रहे है पड़े दाखला हुआ था करीब 6 साथ आयम रो तक में है दिली बस्टीन दियम्स में भी काफी बच्चे है जो जिनका selection होता और जिनका selection नहीं होता उनमें मुझे एक दो ही चीज़ों का फर्ग नजर आया पहला वो बच्चे जो इनका selection अभले वो average थे यह महरत करने को तरियार थे उन्होंने लगा था काम क्या रिलाक्स नहीं किया दूसरा उन्होंने जो क्लास्रूम में चीज़ें बताई गई जो वॉक टेस्ट किये गए उसका बहुत कहरन तरीके साथिन करके अपनी कम्यों पे कांद किया और उनका selection हो तो इसलिए खास्तोर से I am in door, I am rotak, BBA, PMS के एंटरेस टेस्ट की तैयारी प्लस्टू के बाद 40 से 50 दिनों में बहुत अराम से संभब है पूरे देश में हजारों पच्चे तैयारी करते हैं और इधिकाईश पच्चे प्लस्टू के बाद ही करते हैं तो आप भी उनमें सेख हो सकते हैं, आपका selection भी हो सकता है लेकिन उसके लिए आपको लगाता है, इमानतरी से काम करना होगा, अपने फैकल्टी की सलाह पर ध्यान देने होगी और किसी भी क्लास को आप मिस्स ना करें इन्ही शब्दों के साथ मैं आप सब को शब कामना है देता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप सब आएं और अपना selection भी पड़े college में सुनिश्चित करें अगर आपको कोई भी संदे है, if you have got any doubts, you want to talk to us, आप देखना चाहते हैं कि test होता कैसा है, mock test कैसा है तो मेरे office के numbers, mail id, address सारा अभी आप देख पा रहे हैं, screen पर और थोड़ी दर तक screen पर आपको भी दिखाता रहे हैं, चलता रहे हैं Please, don't be afraid to contact us, हमसे बात कीजिये, आप अगर अपने career को लेकर भी confused है, के plus two में मैंने commerce किया, arts किया, medical किया, non-medical किया, अपने career को लेकर भी confused है, तो you can walk in also for a free career counseling session, तो इन शब्दों के साथ, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much